सब्सक्राइब कीजिए Mobile Technical Guru चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक करें हमारा Latest Video सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, Mobile Technical Guru में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज का ये Video आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस Video में आपको कुछ नया सीखने के लिए मिलने वाला है। मोबाइल में लगे इस छोटे से छेद का क्या मतलब होता है, इस छोटे से छेद को या डाट को मोबाइल फ़ोन में किस लिए दिया गया होता है, आपके दिमाग में ये सारी बातें बार बार हंट करती रहती हैं कि ये कैसा छेद है या कैसा डाट बनाया गया है मोबाइल फ़ोन में। इस Video में मैं आपके सारे डाउट क्लियर कर दूंगा कि इस छोटे से छेद का क्या यूज होता है, ये क्यों दिया गया होता है मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए इस Video को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना होगा, तभी आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। Video शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस Video को आप लाइक कर दें और इस Video को अपने दोस्तों के बीच में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पे शेयर कर दें ताकि उनको भी इसके बारे में पता चल सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeepmauryak। दोस्तों, ये जो छोटा सा डॉट है या छेद है वो लगभग I phone के सभी मॉडल में देखने के लिए मिल जाता है, फ्लैश लाइट और कैमरे के बीच में। इसके अलावा आजकल जितने भी महंगे android फ़ोन मार्केट में आ रहे हैं उन सभी android फ़ोन में ये छोटा सा छेद या डॉट देखने के लिए मिल जाता है। तो चलिए जान लेते हैं कि इसका क्या यूज होता है मोबाइल स्मार्टफोन में। दोस्तों, ये जो छोटा सा छेद है ये लगभग सभी मोबाइल फ़ोन के बैक साइड में लगे कैमरे और फ्लैश लाइट के बीच में या उसके ठीक ऊपर देखने के लिए मिल जाता है, जिसे हम नॉइज कैंसिलेशन माइक्रोफोन या हम रियल माइक के नाम से जानते हैं। दोस्तों, बेसिकली अगल-बगल के जो नॉइज होते हैं उसे हटाने के लिए काम करता है या कहें फिल्टर करता है, जिससे कि हमारी आवाज़ दूसरों तक सही सुनाई दे और आसपास के जो बैकग्राउंड आवाज़ हैं, जो भी नॉइज हैं या फिर कहें शोरगुल है, उन सभी को हटा देता है ताकि आपकी जो आवाज़ है वो दूसरे तक सही सुनाई दे। इसीलिए इस छोटे से छेद यानी माइक्रोफोन का यूज किया गया है स्मार्टफोन में।
अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा मोबाइल फ़ोन है रियलमी का, और इसके बैक साइड में जब आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे कोई सा भी छिद्र कैमरे के अगल-बगल नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन जब इसके ऊपर आएंगे यहाँ पे तो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो एक छोटा सा छिद्र दिखाई देगा। आप देख सकते हैं, आपको लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे दिखा देते हैं, यहाँ पे छिद्र है। ये इसका काम है, कोई भी आपके अगल-बगल हल्ला कर रहा है, शोरगुल कर रहा है तो उसकी जो आवाज़ है उसे गायब कर देगा और जिससे आप बात करेंगे उसको अच्छा क्वालिटी में आवाज़ यहाँ से सेंड करेगा। ठीक है, ये रियल माइक होता है। ठीक है, इसका यही यूज होता है, यही काम होता है। तो दोस्तों ये Video आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर ये छोटी सी Video आपको अच्छा लगे तो Video को लाइक कर दें और शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो दोस्तों मिलते हैं कुछ नई Video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। आपका दिन शुभ हो।